अध्या एक वंदना गेहूं पीषने वाला एक अध्भुत संत गेहूं पीषने की कथा तथा उसका तातपर्य पुरातन पधिती के अनुसार स्री साई सचरित्र का आरंभ वंदना द्वारा करते हैं। प्रथम श्री गनेश को सास्टांग नमन करते हैं, जो कारी को निर्वेग्र समाप्त कर उसको यसस्वी बनाते हैं और कहते हैं कि श्री साई ही गनपती हैं। जो की स्वयम ही अपना जीवन संगीत बयान कर रहे हैं। फिर ब्रह्मा, विश्नु और महेश को जो क्रमसः, उत्पति, स्थिति और सहार करता हैं और कहते हैं कि श्री, साई और वे अभिन्न हैं, वे स्वयम ही गुरु बनकर भवसागर से पार उतार देंगे फिर अपने कुल देवता, श्री नारायन आधिनात की वन्दना करते हैं, जो की कोकन में प्रगट हुए, कोकन वह भूमी है, जिसे श्री परशु रामजी ने समुद्र से निकाल कर स्थापित किया था, तथ पश्चात वे अपने कुल के आधि पूरुसों को नमन करते हैं फिर श्री भारत द्वाज मुनी को जिनके गोत्र में उनका जन्म हुआ, पश्चात उन रिशियों को जैसे याग वल्लव क्य, भ्रिगु, पारसर, नारद, वेद्व्यास, सनक, सनंदन, सनत, कुमार, शुक, सौनक, विश्वमित, वसिष्ट, वामदेव, जैमिनी, वेशं पायन, नवयोगिंद्र, इत्यादी, तथा आधुनिक संत जैसे नीवृति, ज्यानदेव, सोपान, मुक्ताबाई, जनारदन, एकनाथ, नामदेव, तुकाराम, कानहा, नरहरी, आधी को नमन करते हैं। फिर अपने पितामः, सदाशियो, पिता, रगुनात और माता को, जो उनके बच्पन में ही गत्थ हो गई थी, फिर अपनी चाची को, जिन्होंने उनका भरन पोषण किया, और अपने प्रियजेश्ट भ्राता को नमन करते हैं। फिर पाठकों को नमन करते हैं, जिनसे उनकी प्रार्थना है कि ये वे एकाग्रचित होकर कथामनित का पान करें। अंत मेश्री सचिदानंद सद्गुरु श्री साइनात महराज को जो की श्री दत्तात्रेग के अवतार और उनके आश्रे दाता हैं, जो ब्रह्मा सत्यम जगन्न मित्या का बोध कराकर समस्त प्राणियों में एक ही ब्रह्मा की व्याप्ति की अनुभूती कराते हैं। सर्व श्री पारसर व्यास और सांडिल आदी के समान भक्ति के प्रकारों का संक्षेप में वर्णन कर अब ग्रंथकार मोहदय निम्न लिखित कथा प्रारंभ करते हैं। ग्यहूं पीषने की कथा सन 1910 में मैं एक दिन प्राते काल श्री साई बाबा के दर्शनार्थ मस्जिद में गया। वहां का विचित्र दिश्य देख मेरे आश्चरी का ठिकाना ना रहा कि साई बाबा मुँ हाथ धोने के पश्चात चक्की पीषने की तयारी करने लगी। उन्होंने फर्स पर एक टाट का टुकड़ा बिछा उस पर हाथ से पीषने वाली चक्की रखी। उन्होंने कुछ गेहूं डाल कर पीषना आरंभ कर दिया। मैं सोचने लगा कि बाबा के चक्की पीषने से क्या लाव है। उनके पास तो कोई भी नहीं और वे अपना निर्वाह भी भिक्षा वृती द्वारा ही करते हैं। इस घटना के समय वहाँ उपस्तित अन्य वेक्तियों की भी ऐसी ही धारना थी। परन्तु उनसे पूछने का सहास किसे था। बाबा के चक्की पीषने का समाचार सिघर ही सारे गाउं में फैल गया। और उनकी यह विचित लिला देखने हे तू ततकाल ही नर नारियों की भीड मस्जित की और दोड पड़ी। उनमें से चार नीडर इस्तियां भीड को चीरती हुई उपर आईं और बाबा को बल पुर्वक वहां से हटा कर उनके हाथ से चक्की का खूटा छीन कर तथा उनकी लिलाओं का गायन करते हुए उन्होंने गेहु पिसना प्रारंभ कर दिया। पहले तो बाबा क्रोधित हुए परन तु फिर उनका भक्ति भाव देखवे शांत होकर मुस्कुराने लगे। पिस्ते पिस्ते उन इस्त्रियों के मन में ऐसा विचाराया कि बाबा के ना तो घर द्वार है ना इनके कोई बाल बच्चे हैं तथा ना कोई देखरे करने वाला ही है। वे स्वयम विक्षा वृति द्वारा ही अपना निर्वाह करते हैं। अतह उन्हें भोजना दी के लिए आटे की अवशक्ता ही क्या है। बाबा तो परम दयालू है। हो सकता है कि यह आटा वे हम सब लोगों में ही वित्रन कर दे। इन्हीं विचारों में मगन रहकर गीत गाते गाते ही उन्होंने सारा आटा पीस डाला। तब उन्होंने चक्की को हटा कर आटे को चार समान भागों में विवक्त कर लिया और अपना अपना भाग लेकर वहां से जाने को उद्दत हुई। अभी तक्षांत मुद्रा में निमगन बाबा तच्छन ही क्रोधित हो और उन्हें अफशब्द कहने लगे इस्त्रियों क्या तुम पागल हो गई हो तुम किसके बाप का माल हरपकर ले जा रही हो क्या कोई कर्दार का माल है जो इतनी आसानी से उठा कर लिये जा रही हो अच्छा अब एक काम करो इस आटे को ले जाकर गाउं की मेंड पर बिख पर यह है उन्होंने मुझे बतलाया कि गाउं में विसूची का यानि की हेजा का जोरों से प्रकोफ है और उसके निवारनार्थ ही बाबा का यह उपचार है अभी जो कुछ आपने पीस्ते देखा था वह गेहु नहीं वरन विसूची का यानि हेजा जो पीसकर नश्ट कर गई है इस घटना के पश्चात सचमुच विसूची का की संक्रामकता शांत हो गई और ग्रामवासी सुखी हो गई यह जानकर मेरी प्रसनता का पारावार ना रहा मेरा कोतु हल जागरित हो गया मैं स्वयम से प्रस्ण करने लगा कि आटे और विसूची का रोग का भौतिक तथा पारसपरिक क्या संबंध है इसका सुत्र कैसे ग्यात हो गटना बुधि गम्मे सी प्रतित नहीं होती अपने रिदय की संतूष्टी के हेतू इस मधूर लिला का मुझे मुझे चार शब्दों में महत्व अवश्य प्रकट करना चाहिए लिला पर चिंतन करते हुए मे तो सब लोगों को विदित ही है कि यह कार्य बाबा की क्रिपा और शुब आशिरवात से सफलता पुर्वक संपन हो गया आटा पीषने का तातपर है शृड़ी वासियों ने इस आटा पीषने की घटना का जो अर्थ लगाया वह तो प्राय ठीक ही है परंतु उसके अतिरिक्त मेरे विचार से कोई अन्य अर्थ भी है बाबा शृड़ी में साट वर्सों तक रहे और इस दिर्ग काल में उन्होंने आटा पीषने का कार्य प्राय प्रतिदिन ही किया पीषने का भी प्राय यहूं से नहीं वरन अपने भक्तों के पापों दुरभाग्यों मानसिक और सारीरिक तापों से था उनकी चक्की के दो पाटों में उपर का पाट भक्ती तथा नीचे का कर्म था चक्की की मुठिया जिसे पकड़कर वे पीषते थे वह था ज्यान बाबा का द्रिड विश्वास था कि जब तक मनिश्य के हिदय से प्रवर्तियां आसकती घ्रिणा तथा एहंकार नश्ट नहीं हो जाते जिनका नश्ट होना अत्यंत दुसकर है तब तक ज्यान तथा आत्मानु भुती संभावन नहीं है यह घटना कबीरदाश जी की इसके तदनू रूप घटना की स्मृती दिलाती है कबीरदाश जी एक इस्तिरी को अनाज पीषते देखकर अपने गुरु निपट निरंजन से कहने लगे मैं इसलिए रुदन कर रहा हूँ कि जिस प्रकार अनाज चक्की में पीसा जाता है उ चक्की के केंदर में जो ज्यान रूपी दंड है उसी को दिढ़ता से पकड़ो जिस प्रकार तुम मुझे करते देख रहे हो उससे दूर मत जाओ बस केंदर की और ही अग्रसर होते जाओ तब यह निश्चित है तब तुम इस भवसागर रूपी चक्की से अवश्य ही बच जाओगे श्री सद्गुरु साइनात्पण मस्तु शुभम भवतु